Hello everyone and welcome back to my channel Learners Hub. तो आज जो हम लोग नॉवल या fiction डिस्कस करने जा रहे हैं उसका नाम है निर्मला, जो कि एक इंडियन राइटर धनपत राय श्रीवास्तव या जिन्हें हम Munshi Premchand के नाम से भी जाना करते हैं, तो उनके द्वारा लिखा गया है ये। तो देखिए नॉवल जो है ना, इसे बेसिकली ईयर 1927 में सबसे पहली बार पब्लिश किया गया था और इस नॉवल के थ्रू Munshi Premchand एक्चुअली हमें उस दौर के प्रॉब्लम्स यानी ईयर 1920s के इंडियन सोसाइटी के कुछ मेजर इश्यूज़ और प्रॉब्लम्स के बारे में बताने की कोशिश करते हैं जो कि उस दौर की महिलाएं या औरतें फेस किया करती थी, जैसे कि डाउरी यानी दहेज की समस्या, फिर मिक्स मैच मैरिज यानी अपने से काफ़ी बड़े उम्र के आदमी से एक छोटी लड़की का शादी कर देना, और ऐसे ही कई तरह के प्रॉब्लम से ये स्टोरी डील करता है। तो इस फिक्शनल नॉवल को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को इस स्टोरी का एक छोटा सा ओवरव्यू बता देना चाहता हूँ, ताकि आगे चलकर आप लोगों को कोई कन्फ्यूजन ना हो और ये स्टोरी आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए। तो देखिए स्टोरी जो है ना, ये एक्चुअली निर्मला नाम की 15 साल की एक इंडियन गर्ल के ऊपर बेस्ड है, जिसके इतने कम उम्र में ही उसके पिता उसकी शादी तय कर देते हैं और फिर बाद में उसके पिता की अचानक से मृत्यु या डेथ हो जाने की वजह से और दहेज ना मिलने की वजह से उसकी शादी भी कैंसिल हो जाती है, जिसके बाद फिर उसकी माँ उसकी शादी एक 35 साल के एक लॉयर से कर देती हैं जो कि उम्र में उसके पिता समान होते हैं। और फिर धीरे-धीरे करके उम्र के साथ निर्मला फैमिली के फिज़िकल और मेंटल प्रेशर की वजह से वो काफ़ी बीमार हो जाती हैं और फाइनली लास्ट में वो अपनी एक छोटी बेटी आशा को जन्म देकर वो इस दुनिया से चल बसती हैं। तो इस fiction के थ्रू प्रेमचंद एक्चुअली हमें उस दौर के प्रॉब्लम्स के बारे में बताने की कोशिश करते हैं जिन्हें एक रिफॉर्म या एक चेंज की ज़रूरत थी, और इसके साथ ही वो हमें ये भी दिखाने की कोशिश करते हैं कि कैसे निर्मला एक टिपिकल इंडियन वुमेन की तरह वो अपने सारे प्रॉब्लम्स को अपने अंदर ही समेट कर वो पूरे फैमिली को खुश रखने की कोशिश करती है। तो चलिए अब ये तो हो गया इस स्टोरी से रिलेटेड काफ़ी डिटेल इन्फॉर्मेशन। तो अब बिना टाइम वेस्ट किए आज का जो हमारा फिक्शनल नॉवल है निर्मला, इसे हम लोग शुरू करते हैं। तो देखिए इस स्टोरी की शुरुआत एक काफ़ी टिपिकल इंडियन स्टाइल में शुरू होता है, जहां पर उदय भानुलाल नाम के एक व्यक्ति जो कि काफ़ी अमीर वकील या लॉयर होते हैं, तो वो अपने सबसे बड़ी बेटी जिसका नाम निर्मला होता है और जो कि सिर्फ 15 साल की होती है, तो वो उसकी शादी भुवन मोहन नाम के एक नौजवान यंग मैन से वो अरेंज कर देते हैं, जो कि भालचंद्र सिन्हा नाम के एक व्यक्ति के सबसे बड़े बेटे होते हैं। तो अब देखिए निर्मला की जो माँ थी ना, जिनका नाम कल्याणी था, तो वो फिर क्या करती हैं, वो अपने हस्बैंड से या वो निर्मला के पिता से वो ये कहती हैं कि देखिए उदय भानुलाल जी, अगर आप इतना पैसा सिर्फ निर्मला के ही शादी में खर्च कर देंगे तो फिर हमारी छोटी बेटी कृष्णा के शादी के लिए क्या बचेगा। तो इसी बात को लेकर निर्मला के माता-पिता के बीच में एक बहस या झगड़ा हो जाता है, जिसके बाद फिर निर्मला के पिता यानी उदय भानुलाल फिर क्या करते हैं, वो अपनी वाइफ कल्याणी को वो एक सबक सिखाने के लिए या उन्हें अपनी इम्पोर्टेंस या अपनी अहमियत समझाने के लिए वो एक प्लान बनाते हैं कि क्यों ना रात के समय वो अपने घर से निकलकर वो कुछ समय के लिए दूसरे गांव चले जाएं और इसके साथ ही वो अपने कुछ पुराने कपड़ों को वो पास के ही नदी के पास छोड़ जाएंगे, ताकि इससे सबको ये लगे कि उनका नदी में डूबकर डेथ या मृत्यु हो गया है और इससे फिर उनकी वाइफ कल्याणी को भी एक सबक मिल जाएगा और वो फिर आगे से कभी भी वो उनसे फ्यूचर में इस तरह से झगड़ा नहीं करेंगी। तो अब रात के समय उदय भानुलाल जब अपने घर से निकलते हैं तो थोड़ी दूर तक पहुंचने पर ही रास्ते में उन्हें उनका एक दुश्मन मिल जाता है जिसका नाम मथई होता है और जिसे कि उदय भानुलाल जी ने एक सरकारी वकील के हैसियत से उन्होंने उसे तीन साल की सज़ा भी दिलाई थी। तो अब उसी बात का बदला लेने के लिए उनका दुश्मन मथई वहीं पर उनका सचमुच में कत्ल कर देता है। तो अब उदय भानुलाल जी के डेथ के बाद उनकी पूरी फैमिली की कंडीशन धीरे धीरे करके काफ़ी बिगड़ जाती है, जिसके बाद फिर बालचंद्र सिन्हा अपने बेटे भुवन मोहन की शादी निर्मला से कराने से भी मना कर देते हैं और वो ये कहते हैं कि ये एक बुरा संकेत है या ये एक बैड ओमेन है, इसीलिए हम भुवन मोहन की शादी निर्मला से नहीं करा सकते। बट असल में तो बात ये होती है कि उदय भानुलाल के डेथ के बाद उन्हें अब उतना दहेज नहीं मिलेगा, इसीलिए वो शादी करने से मना कर देते हैं। तो अब निर्मला की माँ कल्याणी फिर क्या करती हैं, वो भुवन मोहन की माँ और बालचंद्र सिन्हा की वाइफ यानी रंगीली बाई को वो एक लेटर लिखती हैं जिसमें वो उन्हें बताती हैं कि उनकी फाइनेंशियल सिचुएशन अभी काफ़ी ख़राब है, तो आप प्लीज़ अपने हस्बैंड और अपने बेटे को ये समझाएं कि वो ये रिश्ता ना तोड़े। तो रंगीली बाई भी फिर काफ़ी कोशिश करती हैं अपने हस्बैंड और अपने बेटे को समझाने की, बट वो नहीं मानते हैं। तो अब लास्ट में थक हार कर निर्मला की माँ कल्याणी फिर क्या करती हैं, वो एक होशियार पंडित की मदद से वो उसके लिए एक दूल्हा या एक हस्बैंड तलाश करती हैं और वो फिर ना चाहते हुए भी उन्हें अपने फैमिली प्रॉब्लम्स की वजह से उन्हें निर्मला की शादी तोताराम नाम के एक 35 ईयर ओल्ड वकील से करनी पड़ती है, जो कि उम्र में निर्मला से 20 साल बड़े होते हैं और वो उसके पिता समान होते हैं। तो अब तोताराम एक्चुअली एक 35 ईयर ओल्ड वकील या लॉयर होते हैं जिनकी पहली वाइफ की डेथ हो चुकी होती है और इसके साथ ही उनके ऑलरेडी तीन बेटे भी होते हैं, जिनमें से उनके पहले बेटे का नाम होता है मनसाराम जो कि 16 साल का होता है। फिर उनके दूसरे बेटे का नाम होता है जियाराम जो कि 12 साल का होता है और उनके तीसरे बेटे का नाम होता है सियाराम जो कि 7 साल का होता है। और इन सब के अलावा भी तोताराम की एक विधवा बहन होती हैं यानी एक विडो सिस्टर होती हैं जिनका नाम रुक्मिणी होता है।
तो अब तोताराम की निर्मला से शादी हो जाने के बाद तोताराम फिर क्या करते हैं, वो रोज़ रोज़ वो निर्मला के लिए कुछ नए उपहार या गिफ्ट्स लाया करते हैं ताकि वो उसे खुश करके वो उसे सिड्यूस कर सके और उसके साथ एक फ़िज़िकल रिलेशनशिप एस्टैब्लिश कर सके। बट निर्मला अक्सर उनके पास से वो खुद को बचा कर निकल जाती, क्योंकि वो तोताराम को रेस्पेक्ट तो ज़रूर करती है बट वो उन्हें वैसे प्यार नहीं कर सकती थी जैसे कि तोताराम निर्मला से एक्सपेक्ट करते थे। और वो अक्सर उसे सिड्यूस करने के लिए और अपने लस्ट को फुलफ़िल करने के लिए वो उसके लिए नए नए तोहफे लाते और वो उसे झूठी कहानियाँ सुनाते। जैसे कि उन्होंने एक बार दो बहुत ही खतरनाक चोरों को, जिनके पास दो बहुत ही बड़े तलवार थे, उन्होंने यूँ ही उन चोरों को अपने हाथों से मार दिया था। तो निर्मला को वैसे तो ये बात पता थी कि तोताराम की सुनाई गई कहानी बिल्कुल ही फेक या झूठी है, बट फिर भी निर्मला उनकी खुशी के लिए वो थोड़ा मुस्कुरा देती और वो पूरी फैमिली को खुश रखने की कोशिश करती है। तो अब जैसे जैसे करके समय गुजरता जाता है वैसे वैसे करके निर्मला और उसके स्टेपसन यानी तोताराम के सबसे बड़े बेटे मनसाराम के बीच में काफ़ी अच्छी बॉन्डिंग हो जाती है और निर्मला तो इवन उसे इंग्लिश भी सीखने की कोशिश करती है। बट तोताराम फिर अपने बहन रुक्मिणी के बहकावे में आकर वो उन दोनों के प्योर रिलेशनशिप को भी वो एक गलत नज़रिए से या एक शक के नज़रिए से देखने लगता है और जिसकी वजह से वो फिर अपने बेटे मनसाराम को वो घर से दूर एक हॉस्टल में पढ़ने के लिए भेज देते हैं। बट हॉस्टल के अनसुइटेबल एनवायरनमेंट और स्ट्रेस की वजह से मनसाराम की तबीयत धीरे धीरे करके वहाँ पर बिगड़ने लगती है और फाइनली फिर उसकी तबीयत इतनी ख़राब हो जाती है कि हॉस्टल के हेडमास्टर को तोताराम को बुलाना पड़ जाता है। तो अब तोताराम फिर क्या करते हैं, वो मनसाराम को घर लाने के बजाय वो सीधे उसे हॉस्पिटल में एडमिट कर देते हैं। और निर्मला को जब ये पता चलता है कि मनसाराम की तबीयत बहुत ख़राब है तो तोताराम के मना करने के बावजूद भी निर्मला मनसाराम से मिलने के लिए वो हॉस्पिटल चली जाती है। तो अब यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि मनसाराम का ट्रीटमेंट जो डॉक्टर एक्चुअली कर रहे होते हैं ना, उनका नाम भुवन मोहन होता है। और ये भुवन मोहन वही व्यक्ति थे जिन्होंने निर्मला से पहले दहेज के कारण शादी करने से मना कर दिया था। और मनसाराम को जब हॉस्पिटल में खून की ज़रूरत पड़ी तब निर्मला ही वो सबसे पहली औरत थी जिन्होंने बिना कुछ सोचे वो मनसाराम को ब्लड डोनेट करने के लिए वो सबसे पहले तैयार हो गई। और निर्मला के इतने प्योर नेचर को देखकर तोताराम और भुवन मोहन दोनों को भी अपने पहले के कर्मों और अपने बिहेवियर पर शर्म आने लगती है और जिसकी वजह से भुवन मोहन फिर क्या करते हैं, वो अपनी गलती का पश्चाताप करने के लिए या पेनेंस करने के लिए वो अपने एक छोटे भाई की शादी वो निर्मला की एक छोटी बहन कृष्णा से करा देते हैं। बट यहाँ पर एक दुख की बात यह भी है कि मनसाराम के इतने अच्छे ट्रीटमेंट के बावजूद भी उसकी ट्यूबरकुलोसिस यानी टीबी के बीमारी की वजह से डेथ हो जाती है।
तो अब अपने बड़े बेटे मनसाराम को खो देने के बाद तोताराम काफ़ी दुखी हो जाते हैं और उन्हें कहीं ना कहीं ये एहसास भी हो जाता है कि उनके बड़े बेटे मनसाराम की मृत्यु में उनका भी कहीं ना कहीं हाथ था। और इसी दुख के आग को और बढ़ाने के लिए तोताराम की बहन रुक्मिणी फिर क्या करती हैं, वो तोताराम के दोनों बेटे जियाराम और सियाराम को ये कहकर भड़का देती हैं कि तुम्हारे बड़े भाई की मृत्यु में निर्मला का ही हाथ था, उसी की वजह से तुम्हारे बड़े भाई की डेथ या मृत्यु हुई है। तो अब रुक्मिणी की बातों में और उसके बहकावे में आकर जियाराम यानी तोताराम का दूसरा बेटा फिर क्या करता है, वो एक दिन निर्मला के गहने चुरा कर यानी वो उनके ज्वेलरी को चुरा कर वो घर से भाग जाता है। बट तोताराम को इस बात का पता नहीं होता है, इसीलिए पुलिस को कंप्लेन करने पर पुलिस भी तोताराम को यही बताती है कि आपका दूसरा बेटा जियाराम ही असली चोर है। बट निर्मला घर की बदनामी होने से बचाने के लिए वो पुलिस को कुछ रिश्वत देकर वो बात को बदलने की कोशिश करती है। बट लास्ट में जाकर शर्म के कारण और डर के मारे उनका दूसरा बेटा जियाराम भी सुसाइड कर लेता है और उसकी भी मृत्यु हो जाती है। और फिर आखिर में उनका तीसरा बेटा सियाराम भी इन सबसे परेशान होकर एक दिन वो बाज़ार में वो एक नकली साधु के बहकावे में आकर वो भी फिर अपने घर बार को छोड़कर वो उस नकली साधु के साथ चला जाता है। तो अपने सारे तीनों बेटों को खो देने के बाद तोताराम काफ़ी ज़्यादा डिप्रेस हो जाते हैं और फाइनली फिर वो अपने तीसरे बेटे सियाराम की तलाश में वो अपने घर को छोड़कर वो उसे ढूँढने के लिए निकल जाते हैं। तो तोताराम के घर से चले जाने के बाद निर्मला और बची हुई फैमिली मेम्बर्स की हालत काफ़ी ख़राब या बिगड़ जाती है, जिसकी वजह से उन्हें घर की नीलामी तक करनी पड़ जाती है। तो अब एक दिन निर्मला फिर क्या करती है, वो एक हेल्प मांगने के लिए वो अपनी एक पुरानी फ्रेंड जिसका नाम सुधा होता है तो वो उसके घर चली जाती है। और ये सुधा एक्चुअली भुवन मोहन की ही प्रेजेंट वाइफ होती है। तो अब निर्मला जब सुधा के घर पहुंचती है तो वो उस समय वो अपने घर पर नहीं होती है और सुधा के घर पर ना होने की वजह से भुवन मोहन का कैरेक्टर फिर से गिर जाता है और वो निर्मला को वहाँ अकेला देखकर वो उसकी तरफ आकर्षित हो जाता है और उसके तरफ लस्ती नज़रों से देखने लगता है और वो फिर उसे सिड्यूस करने की कोशिश भी करता है। पर फाइनली निर्मला किसी तरह से वहाँ से अपने आप को बचाती हुई निकल जाती है और रास्ते में जब उसकी मुलाकात सुधा से होती है तो वो उसे इशारों ही इशारों वो उसे सब कुछ बता देती है, जिसके बाद फिर सुधा अपने हस्बैंड भुवन मोहन को काफ़ी हार्शली क्रिटिसाइज़ करती है और फाइनली फिर शर्म के मारे और इमोशनली डिप्रेस होने के कारण सुधा का हस्बैंड भुवन मोहन भी सुसाइड कर लेता है।
तो फाइनली इस नॉवल के लास्ट में क्या होता है, इतने सारे डेथ और डिप्रेसिंग इवेंट्स को देखने के बाद निर्मला काफ़ी एग्जॉस्ट हो जाती है और फाइनली फैमिली के फिजिकल और मेंटल प्रेशर की वजह से वो भी काफ़ी बीमार पड़ जाती है। और लास्ट में वो फिर अपनी और तोताराम की एक बेटी आशा को जन्म देती है और उसे फिर रुक्मणी को सौंप कर वो उस दुनिया से चल बसती हैं। और फिर कुछ समय के बाद तोताराम जब घर वापस लौटते हैं तो वो ये देखते हैं कि निर्मला की डेथ हो चुकी है और रुक्मिणी को भी अपने गलती का एहसास हो चुका है। तो इस तरह से स्टोरी ख़त्म होता है एंड आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ and thank you for watching.